नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि anganbadi केंद्र की ये जो स्थिति आप लोग देख रहे हैं, जो anganbadi केंद्र की स्थिति होती है, नया चेक लिस्ट भरना होता है, उसको anganbadi सेविकाएं कैसे भरेंगी, तो आज के इस वीडियो में यही सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी खास है। आपको anganbadi केंद्र की स्थिति कब कब भरनी है और कैसे भरनी है, इसकी पूरी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो आप सभी anganbadi बहनें लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। और उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को anganbadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए यहाँ पे जो Awc की स्थिति आप लोग देख रहे हैं, तो सबसे पहले आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि नया चेकलिस्ट जोड़ें, तो इस पर आपको पहले क्लिक कर देना है। आपको इसमें चार फॉर्म दिए जाते हैं, चारों फॉर्म को बारी-बारी से भरना है। कैसे भरेंगे आइए समझते हैं इस वीडियो में। जैसे कि इस फॉर्म को सभी anganbadi सेविकाएं हर महीने भरेंगी और इसमें जो जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसका आंसर आपको हाँ या नहीं में देना होता है। तो चलिए सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछ रहा है स्वच्छता और सुरक्षा के बारे में। जैसे कि anganbadi केंद्र परिसर की सफाई रोज होती है, तो इसमें आपको सिलेक्ट कर लेना है हाँ होती है। रसोई घर किचन को साफ रखा जाता है, तो हाँ रखा जाता है। टॉयलेट को रोज़ साफ और धोया जाता है, तो इस पर भी आपको हाँ सेलेक्ट कर लेना है। भंडारण क्षेत्र को कृंतकों और कीटों से साफ मुक्त रखा गया, तो हाँ। राज्य के दिशा निर्देशों के अनुसार सामग्री का संग्रहण, तो हाँ। राज्य के दिशा निर्देशों के अनुसार टीएचआर का संग्रहण, हाँ। कीटाणुनाशक कीटनाशक अलग से संग्रहित और लेबल किए जाते हैं, हाँ। किरोसिन चारकोल जैसे ईंधन अलग से संग्रहित होते हैं, तो हाँ। परिसर में पोर्टेबल पानी उपलब्ध है, तो उपलब्ध है तो आप लोग हाँ कीजिएगा, नहीं है तो नहीं कीजिएगा, तो हाँ उपलब्ध है। इसको भरने के बाद आपको यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक कर देना है, तो आपका दूसरा फॉर्म ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे फिर आपसे पूछ रहा है खाद्य सुरक्षा और हैंडलिंग के बारे में। जैसे कि खाना पकाने का जो क्षेत्र होता है उसको स्वच्छ रखा गया है, तो हाँ। फिर आगे बढ़ते हैं, बर्तन और साधन को साफ रखा जाता है, तो हाँ। दिशा निर्देशों के अनुसार स्थानीय रूप से खरीदी गई सामग्री मानक गुणवत्ता की, जैसे कि तेल, तो इस पे हाँ करना है। आयोडीन नमक हाँ करना है।
मसाले हाँ, ताज़ी सब्जियाँ हाँ, दलहन हाँ, चीनी और गुड़ हाँ, व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखें। अगला है उचित व्यक्तिगत व्यवहार। तो आप anganbadi सेविका हैं तो आप अपने anganbadi केंद्रों पर कैसा व्यवहार रखती हैं, तो आप सभी को यहाँ पे हाँ ही सिलेक्ट करना है। हाथ धोने की प्रथा को पालन किया जाता है, हाँ। भोजन साफ प्लेटों और कटोरों में परोसा जाता है, हाँ। अतिरिक्त भोजन कचरे की उचित और सुरक्षित तरीके से निपटान, यानी कि जो डस्टबिन होता है उसमें रखा जाता है, तो हाँ। दिन भर के काम के बाद सेंटर की सफाई की गई, तो इस पर भी आपको हाँ सेलेक्ट कर देना है। तो हाँ सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे जारी रखे वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका तीसरा फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अब आपसे पूछा जा रहा है खाद्य सुरक्षा और हैंडलिंग, जैसे कि टीएचआर के बारे में आपसे यहाँ पे पूछ रहा है, तो इसमें भी कुछ क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए ए डब्ल्यू डब्ल्यू द्वारा प्राप्त भोजन की गुणवत्ता दिशा निर्देशों के अनुसार किया गया, तो इस पर भी आपको हाँ सेलेक्ट करना है। वितरण पर पैकेजिंग बराबर है, तो हाँ। राज्य दिशा निर्देशों के अनुसार लेबलिंग, हाँ। के बाद फिर से आपको जारी रखे पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका अंतिम फॉर्म खुल जाएगा, जो कि रिकॉर्ड और रजिस्टर के बारे में पूछेगा। जैसे कि आप anganbadi केंद्रों पर स्टॉक रिकॉर्ड बनाए, तो इस पर भी आपको हाँ करना है। प्रति लाभार्थी आवश्यकताओं के साथ सरकारी बैठकों में गर्म पकाए भोजन का वितरण, तो हाँ। अनुरक्षित सामग्री की गुणवत्ता पर विवरण स्थानीय रूप से खरीदा गया, तो इस पर भी आपको हाँ कर देना है। और जैसे कि अगला क्वेश्चन है एफसीआई से प्राप्त हुआ, तो आपको हाँ पर क्लिक कर देना है। फिर प्रोसेसिंग यूनिट से प्राप्त हुआ, तो हाँ। फिर उसके बाद जो अगला है, है Awc में सफाई सामग्री साबुन आदि की खरीद का विवरण है, तो जैसे कि जो स्टॉक रजिस्टर मेंटेन करते हैं तो इसका भी विवरण भरना होता है, तो इस पर भी आपको हाँ भरना है। और लास्ट क्वेश्चन है Awc में कीटाणुनाशक रोगाणुनाशक आदि की खरीद का विवरण है, तो इसके लिए भी आपको हाँ कर देना है। ये सारा डिटेल्स आपको भरने के बाद लगभग सभी में आपको हाँ ही भरना है, क्योंकि ये आपसे सभी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि यहाँ पे हाँ भरते हुए आपको इस मॉनिटरिंग चेक लिस्ट को भरना है। और ये काम आपको महीने में एक बार ज़रूर कर लेना है। इसको करने से आपके anganbadi केंद्र की जो स्थिति है उसके बारे में पता लगेगा कि आपने क्या-क्या स्टॉक रजिस्टर मेंटेन किया, क्या-क्या सरकारी जो दिशा निर्देशों के अनुसार जो वितरण है उसको किया है। तो इस प्रकार से सभी डिटेल्स को भरने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। इस सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो चेकलिस्ट है वो इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका चेकलिस्ट इस महीने का पूर्ण हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो आप सभी anganbadi बहनों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को सभी anganbadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।